हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे सोयाबीन की मोमोज़। इन्हें हमने पंद्रह मिनट के लिए गर्म पानी में भिगोने के लिए रखा। ये हमारी इधर चटनी तैयार होएगी। ये चार पांच लाल मिर्च हैं, लहसुन है छिला हुआ और ये दो टमाटर हैं। इन्हें हम थोड़ा पानी डाल के बॉयल करेंगे और ये बॉयल हो गए हैं। अब इसके जो टमाटर के छिलके हैं वो ऊपर से हम सब उतार लेंगे। ये चटनी बहुत टेस्टी बनती है। अब हम इसे मिक्सी में बारीक पीसेंगे और जो उसका थोड़ा सा पानी है वो भी हम उसी में डाल देंगे। ये देखिए, ये हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। और इधर हम इसमें तड़का लगाएंगे। हमने थोड़ा सा ऑयल डाला और इसे चटनी को डाली। ये हमने इसमें नमक डाला है। ये देखिए, ये अच्छे, और इसमें हमने ये टमाटो सॉस डाला। इसे हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। ये चटनी हमारी बनके तैयार है। और इसमें हमने थोड़ी सी पिसी हुई चीनी डाली है, इससे अच्छा टेस्ट आता है। ये हमने इसे बहुत अच्छे से निचोड़ लिया ताकि जितना भी पानी था वो सब निकल गया। अब हम इसे मिक्सी में थोड़ा दरदरा सा मोटा मोटा पीस लेंगे। ये देखिए, अब हम सोयाबीन को फ्राई करेंगे। ये हमने ऑयल में ज़ीरा डाला है और इसमें हमने ये एक प्याज और तीन चार हमने हरी मिर्च ली है। इसे हम बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई होने के बाद अब हम इसमें ये सोयाबीन डालेंगे। सोयाबीन हम ये बिल्कुल बारीक नहीं होना, थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है हमें। अब हम इसे अच्छे से ऊपर नीचे मिक्स कर लेंगे। आज हम मोमोज़ स्टीम वाली बनाएंगे और फ्राई बनाएंगे। ये हमने पिसी हुई लाल मिर्च डाली है। ये आप सब सामान अपने जायके के हिसाब से डालिएगा। ये आधा स्पून हमने धनिया लिया है और ये भुना हुआ ज़ीरा है, ये हल्दी है आधा स्पून। और अब हम इसमें डालेंगे ये चाट मसाला।
अब हम इसे अच्छे से आपस में मिक्स कर लेंगे। थोड़ा चटपटा सा होना चाहिए मसाला, क्योंकि मोमोज़ में इसी का जायका होता है। ये देखिए, ये अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने जायके के हिसाब से डालिएगा, हल्का ज़्यादा जितना भी आप खाना चाहते हैं। ये हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये डालेंगे अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया। ये इसमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है हरे धनिए की। ये हमारी स्टफिंग बन के तैयार हो गई है मोमोज़ की। अब हम इधर आटा गूंधेंगे। इसमें हमने डाला है, ये हमने मैदा लिया और इसमें हमने नमक डाला है और ये टू स्पून हमने इसमें ऑयल डाला। और अब हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को गूंद लेंगे। मोमोज़ खाने में बहुत अच्छी लगती है, स्टीम वाली भी अच्छी लगती है और फ्राई भी अच्छी लगती है। ये देखिए, ये आटा हमारा ना बहुत ज़्यादा सख्त है और ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। ये हल्का सा हम इस पर ऑयल लगा के थोड़ी देर रख देंगे इसे। ये इधर अब हम तैयारी करते हैं मोमोज़ स्टीम करने की। हमने भगोने में पानी डाला है और इस पे जो हम छलनी रखेंगे उस पे हमने चारों तरफ अच्छे से ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने से मोमोज़ चिपकती नहीं है। और ये देखिए, ये है अब मोमोज़ बनाने की तैयारी है। मैं आपको ज़्यादातर ये सोचती हूँ कि आसानी होनी चाहिए, मुश्किल ना होए। ये हम अच्छे से बेल लेंगे इसे, ना मोटी ना पतली। ज़्यादातर इसका जो है ये ये आटा पतला ही होना चाहिए, पतली बेलें, क्योंकि मोमोज़ जितनी पतली होती है उतनी ही ज़्यादा अच्छी होती है। ये अब हम एक गिलास से ये ऐसे ये ऐसे ये बना लेंगे हम, गोल छोटी छोटी रोटी सी बनाए बनाएंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ये सोयाबीन डालेंगे, इसकी स्टफिंग कर। ये देखिए, अब हम ये देखिएगा आप ये प्लेट इसमें कैसे डालेंगे। ये बहुत आसान है, कोई इतना ऐसा नहीं है कि आप बहुत ही ज़्यादा बहुत एक बहुत उससे करें इसे थोड़ा सा। ये ये देखिए, बहुत आसान है, कोई इतना मुश्किल नहीं है ये। ये एक हमने ये ऐसे बनाई, मैं आपको दो तीन डिज़ाइन की दिखाऊंगी बना के कैसे बनानी है। इसकी जो प्लेटें हैं वो हम सिर्फ आगे आगे रखेंगे। अब ये दूसरा डिज़ाइन है, देखिए आप इसे कैसे बनाएं। एक प्लेट ऐसे डालेंगे, फिर इसके बराबर में ऐसे डालेंगे आप, फिर एक इसके बराबर में ऐसे डालेंगे और सोयाबीन जो इसके अंदर है वो थोड़ा ज़्यादा रखेंगे। और ये देखिए, और अब हम इसे अच्छे से अंदर को करके ये ऐसे, ये देखिए, छोटा बड़ा जैसा भी साइज़ आप बनाना चाहें आप वैसे बना सकते हैं। ये हमारी मोमोज़ बनके तैयार हो गई है। और मैं यही सोचती हूँ कि ये जो बीच में एक मैदे की गुठली सी हो जाती है, ये नहीं होनी चाहिए। ये जितना भी ऊपर एक्स्ट्रा हो जाए उसे निकाल दें। चलिए अब ये देखते हैं। अब एक प्लेट इसमें ऐसे डाली है और ये ऐसे डाली है और ये देखिए ये ऐसे। और अब हम एक डिज़ाइन ये बनाएंगे। यही डिज़ाइन मैं आपको जब मैं मोमोज़ फ्राई करूँगी उसमें बनाएंगे। ये देखिए, ये हमारी मोमोज़ बनके तैयार हो गई स्टीम वाली। अब हम इसे छलनी पे ऐसे रखेंगे। बहुत अच्छी लगती है, स्टीम वाली भी बहुत अच्छी लगती है और फ्राई वाली भी बहुत अच्छी लगती है। आप ऐसे ज़रूर बना कर देखिए। अब हम इसे दस मिनट के लिए ऐसे ढक देंगे। बीच में इसे खोल के भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी मोमोज़ बहुत अच्छे से स्टीम हो गई है। ये देखिए, कोई कच्चापन नहीं है बिल्कुल भी इसमें। ये मोमोज़ हमारी बनके तैयार हो गई है। अब हम ये फ्राई करेंगे। आप ऐसे भी डिज़ाइन बना सकते हैं। इसे हम इसकी फ्लेम थोड़ी हल्की रखेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और फिर बीच में थोड़ी सी हम इसे तेज़ कर देंगे। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी अंदर तक। ये खाने में बहुत जायके की लगती है। सभी बहुत शौक़ से खाते हैं मोमोज़, लेकिन अपने घर की बनी हुई, अपने हाथ की बनी हुई, उसकी बात ही कुछ और होती है। ये अब मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। बिल्कुल भी कोई इसमें गुठली नहीं है, कोई कच्चापन नहीं है, ना ये बहुत ज़्यादा मोटी है। आप खाइए और मुझे कमेंट में बताइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.